Hey guys, welcome to successdilip। मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं एक नई वैकेंसीज की, जो कि एक बहुत बड़ी डिपार्टमेंट है डीआरडीओ, यानी कि defence research and development organisation की तरफ से यहाँ पर परमानेंट सरकारी नौकरी की वैकेंसी रिलीज की गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। देखिए गाइस, ये वैकेंसीज की नोटिफिकेशन आपने अक्सर डीआरडीओ से निकलते देखा होगा। काफ़ी सारा कमेंट भी आता है, सर डीआरडीओ की तरफ से कोई ना कोई नोटिफिकेशन देखते हैं, हफ्ता में लगभग एक सप्ताह में एक दो वैकेंसी आ जाती है। ये किस टाइप की वैकेंसी है? वैकेंसी निकाली गई है गाइस जेआरएफ। ये किस टाइप की वैकेंसी है, क्योंकि मैंने अक्सर कई बार बताया, हालांकि इस इस मैं इस नोटिफिकेशंस के जरिए जो बताने जा रहा हूँ उसमें बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट रिलीज़ की गई है, डिपार्टमेंट भी अच्छा खासा है। और ये जेआरएफ की पोस्ट क्यों पर डे आपको देखने को मिलती है डीआरडीओ के किसी न किसी पोस्ट में? सिर्फ डीआरडीओ नहीं, जितनी भी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे कोल इंडिया हो, एनटीपीसी हो, पावर ग्रिड हो, अदरवाइज आपने कर रखी हो जैसे बीएआरसी हो गया, ये सब सब में निकलती है। सीआईएसआर हो गया, जेआरएफ क्यों निकलता है, किस टाइप की रिक्रूटमेंट है ये, और कौन एलिजिबल होते हैं, अगर एलिजिबल भी होते हैं ऐसा क्या चीज़ है जो लगभग लगभग हर वीक में तीन या चार नोटिफिकेशन देखने को मिलता है, खास करके डीआरडीओ से। डिटेल में बात करते हैं, काफ़ी सारा यूजफुल इन्फॉर्मेशन भी होगा और जो एलिजिबल होंगे उन सब के लिए परमानेंट जॉब भी पा सकते हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon. चलिए आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर हम करियर सेक्शंस में देखने वाले हैं। देखिए फर्स्ट में ही वैकेंसीज मिल जाएगी। ये वैकेंसी रिलीज की गई है, देख सकते हैं, walk in interview for the position of JRF. JRF का फुल फॉर्म होता है junior research fellowship as a DGRE. DGRE एक डिपार्टमेंट है जो कि चंडीगढ़ में बेस्ड है और यहीं से ये जॉब की वैकेंसी रिलीज़ की गई है। इसकी लास्ट डेट देखो तेरह सितंबर दो हज़ार तेईस तक रखी गई है। कैटेगरी आपका जेआरएफ या फिर आरए होगा। इसमें टोटली एप्लीकेशन फॉर्म है एडवर्टाइजमेंट का, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दोनों फॉर्म है, एडवर्टाइजमेंट और एप्लीकेशन फॉर्म। जस्ट आज रिलीज़ की गई है और कुछ ही देर पहले ये रिलीज़ की गई है। ओके, सबसे पहले हम इसमें देखने वाले एक्चुअली में है क्या, किस टाइप की वैकेंसी, काफ़ी सारा देखने को मिलेगी। अब मैं दिखा देता हूँ, देखो ये चार सितंबर को रिलीज़ की गई, देखो एक सितंबर को रिलीज़ की गई है ये। उसके बाद इसमें भी आईटीआर में रिक्रूटमेंट, ये आईटीआर की वैकेंसी चांदीपुर की है एक जगह। चलो ये तो अप्रेंटिसशिप की थी, आ, आपको मिल जाएगी फिर से जेआरएफ की रिक्रूटमेंट। वॉक इन इंटरव्यू चार अगस्त की है और ये अलग टाइप की रिक्रूटमेंट रिलीज थी। फिर आपको कैटेगरीज में मिल जाएगी। देखो लास्ट डेट नौ सितंबर दो हज़ार तेईस तक है। ये भी जेआरएफ की रिक्रूटमेंट है, यहाँ पर भी जेआरएफ के रिक्रूटमेंट है। इस तरह से जब क्लियर करते जाओगे ना तो काफ़ी सारी पोस्टें डीआरडीओ में मिल जाएगी जो जेआरएफ की निकाली जाती है। एक्चुअली में किस टाइप की है, चलिए नोटिफिकेशन ऑन कर। अब पहली बात यहाँ पर मैं बता दूं कि जेआरएफ बहुत बड़ी पोस्ट होती है, ये रिसर्च में काम आता है, रिसर्च की इसकी सैलरी बहुत अच्छी खासी मिलती है जो भी कैंडिडेट इसमें जाते हैं।
ओके, बट इसमें जाने के लिए इसमें क्या क्वालिफिकेशंस होती है, हायर क्वालिफिकेशंस होती है। जी हाँ गाइस, ये जेआरएफ होती है, काफ़ी प्रमुख पोस्ट है। जैसे कि आपने सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट नाम सुना होगा, एचआर की पोस्ट होता है, तो इसके लेवल का पोस्ट होता है। देख सकते हैं, मतलब एचआर लेवल तरह की एक पोस्ट होती है। मान लो रिसर्च फेलोशिप में आप पोस्ट ज्वाइन करते हो एज अ डायरेक्टली आप ऑफिसर्स के रूप में, और जो आपकी सैलरी होती है ना, बहुत अच्छी खासी सैलरी होती है। इसमें पोस्ट देखिए क्या कौन कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बी बीटेक कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बट उसमें जाने के लिए जेआरएफ का पोस्ट ज्वाइन करने के लिए जेआरएफ सिर्फ डीआरडीओ में नहीं, जितने भी डिफेंस सेक्टर या फिर अलग अलग सेक्टर में जेआरएफ की वैकेंसीज आती रहती है। तो उसमें क्या होना चाहिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आपका बी बीटेक पास आउट होना चाहिए। अलग अलग लेवल की वैकेंसी है, ज़रूरी नहीं कंप्यूटर साइंस हो, कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो या फिर आईटी हो, क्योंकि इसमें वैकेंसी जो मैं अभी बताने वाला हूँ सिर्फ कंप्यूटर साइंस या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर आईटी के कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। अलग अलग निकलती है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल सब के लिए आती है। तो उसमें जो होता है आप बी बीटेक करो, उसके बाद एनईटी या फिर गेट क्वालिफाइड होना बेहद ही ज़रूरी है। अगर आप गेट क्वालिफाइड हैं या फिर नेट, जो C S I R U G C NET qualify करते हैं ना, वो भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। C S I R U G C NET आप करके आप आराम से जे आर एफ की पोस्ट पर ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे कि काफ़ी सारे ग्रेजुएशन कंडक्ट करते हैं तो टीचर की अगर आप बनना चाहते हैं तो बी एड करना होता है। आपको पता है ना कि बीएड हमको दो साल का डिग्री होती है, बीएड करनी होती है। ऐसे ही एक होता है C S I R U G C NET. अगर आप ये कोर्स करते हैं, आ, ये भी एक तरह की ट्रेनिंग ही मान लो है, ये भी आप इससे भी टीचर बन सकते हो नेट क्वालिफाइड करके। बट नेट क्वालिफाइड करके आप प्रोफेसर बनोगे बड़े बड़े कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में प्रोफेसर बनोगे, कॉलेज नहीं यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बनता है। और जो आप बीएड करोगे तो अप्रॉक्सीमेटली जाओगे तो कितनी टेंथ ट्वेल्थ तक, टेंथ ही तक मान लो कि आप टीचर बन सकते हो। तो ये चीज़ें इसमें लागू होता है। अगर आप C S R U G C NET qualified करते हैं एज ए इंजीनियरिंग करके, तो बड़ी बड़ी पोस्टें आपको मिलती है, काफ़ी सारी सुविधा आपको दी जाती है इसमें। तो देख सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली ये इस लेवल की वैकेंसीज निकलती रहती है। अगर आप कोई कैंडिडेट, कई सारे होते हैं कि बी बीटेक करके बैठे हैं, तो गाइस बैठो मत, बी बीटेक कर चुके हैं किसी भी ब्रांच में तो गेट क्वालिफाइड ज़रूर करें। अगर आप गेट क्वालिफाइड करते हैं, गेट में मार्क्स रैंक अच्छा आता है, तो आराम से आपको गवर्नमेंट जॉब लगने के चांसेस 90% हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, जहाँ पर कोई भी एग्जाम नहीं देना पड़ता, बिल्कुल वॉक इन इंटरव्यूज़ के थ्रू सिलेक्शन होता है। काफ़ी सारा हर दिन सॉरी हर मंथ वैकेंसीज निकलते रहता है किसी न किसी डिपार्टमेंट में। ओके, तो ये पोस्ट है ओनली फॉर, आप देख सकते हैं कि बी बीटेक या फिर एम ई एम टेक भी किए हो, मास्टर डिग्री किए हो, नेट क्वालिफाइड या फिर गेट क्वालिफाइड हैं। सिंपल सा याद रखना कि बी बीटेक नॉर्मल आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, उसके बाद C S I R U G C NET या फिर गेट क्वालिफाइड होना चाहिए। अदर कोई भी ब्रांच है, सबके ब्रांच के लिए वैकेंसीज अक्सर निकलती रहती है। तो इसी के लिए वैकेंसीज है डीआरडीओ में जो कि रिलीज़ की गई है। देख सकते हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है।
अलग अलग अप्लाई करने का चाहते हैं, आप एलिजिबल हैं, ज़रूर अप्लाई करें। ब्रांच भी अच्छी खासी है, पाँच तीन टोटल बारह वैकेंसीज है अलग अलग फेज़ में। सैंतीस हज़ार प्लस आपको H R A per month मिलेगी है। इस एक स्टाइपन है, जैसे ही ट्रेनिंग कंप्लीट होती है तो इसमें परमानेंट जॉब्स बड़ी जल्दी मिल जाती है आपको। डेट ऑफ इंटरव्यू बारह सितंबर, बारह सितंबर, तेरह सितंबर, यही दो डेट में रखा गया है। ओके, काफ़ी सारे इसमें एलिजिबल होते हैं। मैक्सिमम एज जो होता है अट्ठाईस साल होता है, अदरवाइज रिलैक्सेशन सभी कैंडिडेट को मिलता है। वॉक इन इंटरव्यूज़ के थ्रू सिलेक्शन होता है। डायरेक्टर लेवल पे, मैनेजर लेवल पे, ऑफिसर लेवल पे आपकी पोस्टिंग होती है। इंटरव्यू कब देनी है, आठ बजे से लगभग दस बजे के बीच में आपको रिपोर्ट करना है। सब कुछ यहाँ पर डिटेल में दी गई है। आप एलिजिबल हैं तो एज अ ज्वाइन कर सकते हैं। इसी तरह की काफ़ी सारा डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकलते रहता है। फिलहाल इस नोटिफिकेशन का मतलब मेरा तीन से चार अपडेट आपको देना था। पहली ये नोटिफिकेशन निकली है, दूसरा ये नोटिफिकेशन जे आर एफ की हरदम क्यों निकलती रहती है, तीसरा इसमें कौन एलिजिबल होते हैं और क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन होगा, किस तरह की सिलेक्शन होती है। ओके, सब कुछ बता दिया है। कुछ डाउट है तो कमेंट करें। अब बाकी बात जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है अप्लाई करें। होपफुली वीडियो यूजफुल लगी हो, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। एक चीज़ और मैं ऐड कर दूं कि जो भी कैंडिडेट बी बीटेक कर चुके हैं, ज़रूरी नहीं कि वो उसको गेट, गेट क्वालिफाइड करना चाहिए, याद रखना, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं बी बीटेक अलग अलग फेज़ में किए हुए डायरेक्टली गेट का तैयारी करने लगते हैं, तो ये गलत है। हालांकि कंप्यूटर साइंस जो करके बैठे हैं वो गेट करते नहीं हैं ज़्यादातर, और ना ही C S R U G C NET करते हैं, क्योंकि आपको पता है फाइनल ईयर होते होते कॉलेज में उनकी कैंपस सिलेक्शन मिल जाती है, अगर अच्छा कॉलेज हो, आई I T NEET या फिर अदर का इसको भी थर्ड ग्रेड की कॉलेज भी हो तो भी कैंपसिंग होती है। ओके, तो ये चीज़ समझ लेना कि गेट सबके लिए कंपलसरी नहीं होता है, जिस लाइन में जाना हो उसके लिए उस लाइन में कोर्सेज करनी पड़ती है। ओके गाइस, तो होपफुली डाउट क्लियर होगा। चलिए मिलते हैं।